दोस्तो सरस्वती चंद्र एक भारती हिंदी धारावाईक था जिसका प्रसारान इस्टार प्लस और दोर्दसन पर हुआ था ये टीवी शो उस समय का सबसे पोपलर शो था ये सो पंदरा फरवडी 2013 से सुरू होकार 20 सितंबर 2014 तक चला इसमें सरस्वती की जोड़ी को काफी ज बिजनेसमें रहते हैं और इसकी मावच्पन में ही पानी में डूपकर मर जाती है और उसे छोड़कर चली जाती है जिसके बाद सरस के पिता दूसरी साधी कर लेते हैं सरस्वती चंद्र की सोतेली बाग का नाम गुमान था जब सरस्वती बड़ा हो जाता है तो लक्षमिन मेरे माबापों के सामने ना करके जाना अगर तुम्हें इतनी हिम्हत है तो ये बात सुनकर सरस्य गुजरत कुमुत के घर आ जाता है जिसके बाद में सभी के साथ घुल मिलका रहने लगता है देखते ही देखते ही सरस और कुमुत को एक परिस्ता सरस से पक्का कर देते हैं कुछ दिन बाद सरस के पिता कुमुद के घर आते हैं और सभी से अच्छे से घुल मिल जाते हैं कुछ समय बाद सरस और उसे के पिता और गुमान वापस दुबई चले जाते हैं सरस के जाने के बाद कुमुद काफी शेड रहती है सरस दु और जब कुमुद अपना व्रत खोलने के लिए सरस की फोटो देख रही होती है तो उस समय सरस आ जाता है और कुमुद को सर्प्राइज देता है वहाँ दुबई में सरस के पिता ने जो मरजर पार्टी एक दिन बाद रखी थी वो मिटिंग गुमान एक दिन पहले कर देती है और सरस इस मरजर पार्टी में नहीं होता है क्योंकि वह वहाँ कुमुद के पास रतना नगरी में होता है जिसके बाद मिश्टर सेख सरस के पिता की काफी बेच जती करते हैं कि तुम्हारा बेटा कहां गया उसे इस मरजर के अलावा कुन सा बड़ा काम आ गया जिसके गुमान सरस के पिता को काफी भढ़का देती है और बोलती है कि सरस वहां रतना नगरी कुबुद से मिलने गया है गुमान बाप बेटे के भी जगड़ा कराने के लिए सरस की मा के द्वारा लिखा गया हुआ पत्र सरस की फाइल में रख देती है जब सरस अपने घर आता है और उस खत को पड़ता है तो उसे पता चलता है कि उसकी मा ने उसके पिता और गुमान के चक्कर में खुदकुसी की है जिसके बाद वह अपने पिता से जखड़ा करके घर छोड़कर चला जाता है जिसके बाद सरस अपनी मा के सदमे से नहीं निकल पा रहा था और उसने सोचा कि अब मैं अमिर बाप का बेटा भी नहीं रहा और अब मैं कुमुद का ख्याल के से रखूंगा और वो कुमुद को फोन करके साधी के लिए मना कर देता है साधी इंकार के बाद कुमुद का दिल तूट जाता है और परिवार वालों के मान रखने के लिए वो प्रमादन धर्मादिकारी से साधी कर लेती है जब सरस को अफसोस होता है कि इन सब बातों में कुमुद की कोई गलती नहीं है इसलिए वे कुमुद से माफी मांगने रतना नगरी जाता है जब सरस दरवाजे पर पोहुच जाता है और दरवाजे पर लिखा देखता है कुमुद और प्रमाद तो वो ये देखकर हेरान हो जाता है और साधी रोकने के लिए जैसे ही अंदर जाता है उसी समय सुलंकी उससे बदला लेने के लिए आ जाता है और सुलंकी और उसके गुंडे सरस की बहुत पिटाई करते है और उसे रास्ते में फेक देते हैं मार कर वहाँ प्रमाद और कुमुद की साधी हो जाती है और कुमुद की विदाई हो जाती है जिसके बाद उनकी गाड़ी रास्ते से गुजाती है तो प्रमाद की बेहन सरस को रास्ते में जखमी पाती है और कार में बिठाल कर अपने घर ले जाती है जब कुमुद को पता चलता है कि सरस यहां उसे के ससुराल में है उसे वहां से जाने को बोलती है पर सरस वहां से नहीं जाता जब कुमुद को पता चलता है कि उसका पती सराबी है तो वहे उसे सुधारने की कोजिस करती है पर प्रमाद नहीं सुधरता और कुमुद कर अत्याचार करता है जब ये बात सरस को पता चलती है तो वह कुमुद को बोलता है कि तुम इसे छोड़कर अपने घर चली जहां तुम खुस रोयती थी पर कुमुद बोलती है कि आज मैं यहां सिर्फ तुमारी बज़े से हूँ कुछ समय बाद प्रमाद सुधरने का ढोग करता है और एक दिन कुमुद को कहीं बाहर एक बंद होटल में ले जाता है पर वहां सरस बोच जाता है और कुमुद की जान बचा लेता है और सरस और कुमुद रतना नगरी पोच जाते है और कुमूत एक बार फिर अपने घर में रहने लगती है और सरज भी एक बार फिर वही पर रह कर अपनी मा के नाम से स्कूल बनाता है बाद में इन दोनों को एक दूसरे से फिर प्यार हो जाता है और यह लोग साधी कर लेते हैं कुछ समय बाद कुमुतु को एक लड़की होती है और यह सेरियल वहें पर खत्म हो जाता है